Welcome to Robinhood classes again. Today we are going to learn and discuss one more topic for the post of Accountassistantpanchayat. इससे पहले हमने पढ़ा था कि फॉर्मेशन ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कैसे हुई थी, तो आज हम पढ़ने वाले हैं fundamental rights ऑफ इंडिया कौन-कौन से हैं। तो गाइस हमने Fundamental Rights पूरा कवर किया हुआ है स्टार्टिंग से लेके एंड तक, हमने कोई भी चीज़ फंडामेंटल राइट की नहीं छोड़ी हुई। आप प्लीज़ वीडियो देखते रहिए, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। बने रहिए हमारे साथ।
I have you.
तो वेलकम गाइस, आज जो हमारा टॉपिक है वो है Fundamental Rights के बारे में for the post of Accountassistantpanchayat. उससे पहले हमें पता होना चाहिए हमारी गवर्नमेंट के थ्री ऑर्गन्स होते हैं जो हमारी गवर्नमेंट चलाते हैं, जो हमारी पूरी कंट्री चलाते हैं। थ्री ऑर्गन्स जो लॉ बनाते हैं, उन्हें पास करते हैं और, और इम्प्लीमेंट करते हैं हर जगह। तो देखते हैं वो थ्री ऑर्गन्स कौन-कौन से हैं। सबसे पहले लेजिस्लेचर जो लॉ बनाता है, फिर दूसरा है एग्जीक्यूटिव जो उसे एग्जीक्यूट करता है, इम्प्लीमेंट करता है, और तीसरा है जुडिशरी। जुडिशरी क्या करता है, चेक करता है कि ये जो लॉ है ये ठीक है लोगों के लिए कि नहीं, और किसी के साथ गलत तो नहीं हो रहा, जस्टिस सबको मिल रहा है कि नहीं। तो ये तीन चीज़ें जैसे कि लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी। मान लो गाइज लेजिस्लेचर जो है, लेजिस्लेचर का काम है, लेजिस्लेचर एक लॉ बनाता है जैसे कि बच्चों को फ्री एजुकेशन दी जाएगी और साथ में आइसक्रीम दी जाएगी। एग्जीक्यूटिव, एग्जीक्यूटिव का काम है इस लॉ को इम्प्लीमेंट करना, एग्जीक्यूट करना उसे कि, अ, जो ये लॉ बनाया है फ्री एजुकेशन और फ्री आइसक्रीम, इसे उसने एग्जीक्यूट किया। जुडिशरी का काम है कि देखना कि ये जो फ्री एजुकेशन और आइसक्रीम सबको मिल रही है कि नहीं, किसी के साथ नाइंसाफ़ी तो नहीं हो रही है, क्या ये बच्चों के फ़ायदे, फ़ायदे में है कि नहीं। तो ये है लेजिस्लेचर जो लॉ बनाता है, एग्जीक्यूटिव जो एग्जीक्यूट करता है, और जुडिशरी जो चेक करती है, जैसे जो हमारे जजेस वगैरह होते हैं। तो देखते हैं लेजिस्लेचर में कौन-कौन आता है। हमारे इंडिया में सेंटर और स्टेट होता है। तो सेंटर में लेजिस्लेचर जो लॉ बनाते हैं वो दो हाउसेज होते हैं, जैसे कि लोकसभा और राज्यसभा, और स्टेट में दो असेंबली, जैसे कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली और लेजिस्लेटिव काउंसिल। और एग्जीक्यूटिव में हमारे आते हैं जैसे कि president, vice president, prime minister and the state governor और सीएम। और जुडिशरी में आता है हमारा सुप्रीम कोर्ट और high court and other lower courts जो देखते रहते हैं इन चीज़ों को। तो ये थे three organs of the government. आगे देखते हैं हम राइट्स के बारे में। उससे पहले हम Introduction देखते हैं Fundamental Rights के बारे में। आर्टिकल 12 टू आर्टिकल 35 डील्स विद the fundamental rights. आपको पता होना चाहिए कौन सा आर्टिकल डील करता है Fundamental Rights के। तो 12 से शुरू होता है और 35 तक खत्म होता है, Fundamental Rights से डील करते हैं ये चीज़ें। तो this concept was included in a part third and it takes, it, it is taken from the USA. तो ये हमने अपने पार्ट थर्ड में गाइस ऑब्जेक्टिव आ सकता है किस पार्ट में है हमारे Fundamental Rights, तो वो है पार्ट थर्ड में। पार्ट थर्ड में है Fundamental Rights. और हमने कहाँ से लिए Fundamental Rights? यूएसए से लिए हुए हैं, बिल ऑफ राइट्स से। These are enforceable और जस्टिफाइबल अगेंस्ट स्टेट और गवर्नमेंट। कोई भी इनको वायलेट करे, चाहे स्टेट और गवर्नमेंट, हम क्या कर सकते हैं उनको, और ये जस्टिफाइबल हैं, तो he will be punished by the courts. उनको हम कटघरे में ला सकते हैं अगर कोई भी इन चीज़ों को वायलेट करेगा। तो ये याद रखिएगा, ये एनफोर्सेबल और जस्टिफाइबल है। फंडामेंटल ड्यूटीज़ नहीं है लेकिन Fundamental Rights हैं, इनको कोई भी वायलेट नहीं कर सकता। These are guaranteed to the people by the government. और ये हमें कौन देता है? ये गवर्नमेंट देती है हमें।
These are necessary for the basic existence of the individual और ये बहुत ज़रूरी है हमारे बेसिक एग्जिस्टेंस के लिए। हमारा एग्जिस्टेंस ही नहीं होगा अगर राइट्स नहीं होगा, क्योंकि ना हम चल पाएंगे ठीक तरीके से, ना हम बोल पाएंगे हमारे पास, क्योंकि राइट ही नहीं होगा, ना बोलने का, ना चलने का, ना घूमने का, ना पानी पीने का कहीं से। तो ये जो राइट्स हैं हमें ये हकूक़ देते हैं, हमें ये बेसिक एग्जिस्टेंस बनाते हैं हमारा, और हमारे develop development of the individual करते हैं ये, ठीक है guys. Its origin is from England in 1215। इसका ओरिजिन हुआ था इंग्लैंड में 1215 में, when the king came with the document called Magna Carta. तो इंग्लैंड के एक राजा थे, उन्होंने क्या किया था, एक डॉक्यूमेंट लाया था जिसे मैग्ना कार्टा कहा जाता है, Fundamental Rights. तो हम भी part third of the constitution को कहते हैं मैग्ना कार्टा ऑफ इंडिया, क्योंकि इसमें Fundamental Rights हैं। उन्होंने भी अपने लोगों के लिए लाया था, हमने भी पार्ट थर्ड में ये लाया। और याद रखिएगा हमने ये यूएसए से लिया था, बारो किया था। These rights are fundamental, ये जो राइट्स हैं ये फंडामेंटल हैं, fundamental because these are protected by the fundamental law of the land. तो इन्हें प्रोटेक्ट कौन करता है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन करता है इन Fundamental Rights को प्रोटेक्ट, इसलिए इनको फंडामेंटल कहा जाता है। आगे देखते हैं, these are not sacrosanct और परमानेंट, ये जो है परमानेंट नहीं है। They can be curtailed और repeal by the parliament through the constitutional amendment act without affecting the basic structure of the constitution. इन्हें हम चेंज कर सकते हैं, लेकिन चेंज तभी करेंगे अगर जब तक हम बेसिक स्ट्रक्चर को हाथ ना लगाएं। बेसिक स्ट्रक्चर जैसे कि मैंने आपको कल बताया था, बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है, सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन को ना छेड़ें, लॉ एंड ऑर्डर को ना बिगाड़ें, बेसिक स्ट्रक्चर को ना, सेकुलरिज्म को ना छेड़ें, तभी हम इन राइट्स को चेंज कर सकते हैं। These can be suspended during national emergency. In rights को सस्पेंड किया जाता है जब नेशनल इमरजेंसी हो। याद रखिएगा कौन सी इमरजेंसी हो, जब एक्सटर्नल एग्रेशन हो, जब हमारे कंट्री पे वार हो, इन राइट्स को ख़त्म कर दिया जाता है। सिर्फ एक राइट रहता है तब, वो रहता है आर्टिकल 20 21। ये राइट है राइट टू लाइफ से रिलेटेड, तो हमें जीने का तो हक है, इसलिए राइट टू लाइफ सस्पेंड नहीं होता। ऑब्जेक्टिव आ सकता है but not in the internal emergency. Internal emergency हो तो ये राइट्स वहीं रहते हैं। तो ये था अबाउट थोड़ा सा इंट्रो ऑफ Fundamental Rights. आगे देख लेते हैं पूरे कौन कितने Fundamental Rights हैं हमारे। तो हमारे जो Fundamental Rights हैं वो सिक्स टाइप्स में डिवाइड हुए हैं, जैसे कि Right to Equality, जो वो आर्टिकल होता है 14 से 18। गाइज याद रखिएगा किस आर्टिकल में कौन सा आता है। फिर आता है दूसरा Right to Freedom जो 19 से 22, फिर Right Against Expolitation जो 23 24, Right to freedom of Religion 25 to 28, Cultural and Education Rights 29 to 30, फिर right to constitution remedies 32। एक और राइट था आर्टिकल 31 जिसे क्या किया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने डिलीट कर दिया और उसे किस में डाल दिया, उसे डाल दिया आर्टिकल 300 में, पार्ट इस इतने ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में। तो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1978 में हमने क्या किया था, इसे डिलीट किया और इसे आर्टिकल 300 ए में डाल दिया। तो ये था हमारे जितने फंडामेंटल राइट जो हैं वो सिक्स टाइप में डिवाइड हैं। आगे देखते हैं, एक एक करके इनको सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहला हमारा राइट आता है, मैंने आपको जैसे बताया कहाँ शुरू होता है हमारा Fundamental Rights, वो हमारे फंडामेंटल राइट जो शुरू होते हैं आर्टिकल 12 टू आर्टिकल 35 तक। तो देखते हैं आर्टिकल 12 क्या है।
आर्टिकल 12 जो है वो बताता है definition of state. Article 12 सीधे सीधे बता रहा है एक चीज़, कौन कौन सी एजेंसीज, कौन कौन सी जो गवर्नमेंट्स है वो Fundamental Rights के अंदर आती हैं, और अगर इन गवर्नमेंट्स, इन एजेंसीज ने अगर वायलेट किया तो हम सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। अब देखते हैं Fundamental Rights के अंदर कौन कौन सी गवर्नमेंट्स आती है। तो देखते हैं Fundamental Rights के अंदर आती है गवर्नमेंट ऑफ गवर्नमेंट और पार्लियामेंट, हमारा गवर्नमेंट और पार्लियामेंट आती है, लाइक एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर। अगर ये दोनों वायलेट करेंगे इन, इनके खिलाफ भी कोर्ट में जा सकते हैं हम, ये भी आते हैं Fundamental Rights के अंदर। फिर दूसरा है government legislature of state, state के लेजिस्लेचर और गवर्नमेंट भी, जैसे executive legislature organs of government, ये भी आते हैं Fundamental Rights के अंदर। अच्छा, local authorities like municipalities, panchayat, district boards, trust, ये सारे आते हैं Fundamental Rights के अंदर। अगर आपको कभी भी कोई भी प्रॉब्लम हो, आर्टिकल 12 बोलता है अगर इनमें से कोई भी वायलेट कर रहा है, ठीक से नहीं हो रहा है काम, तो आप Fundamental Rights अप्लाई कर सकते हो अपने। फिर अथॉरिटीज़ लाइक स्टेशनरी और non stationery authorities like L I C, O N G C, SAIL, ये भी Fundamental Rights के अंदर आती हैं। इवन ए प्राइवेट बॉडी और an agency like autonomous body, universities भी इसके अंदर आती हैं, जो प्राइवेट ऑटोनोमस यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, बैंक्स भी, प्राइवेट बैंक्स, और any authority which are directly और indirectly control finance by the state. कोई भी अथॉरिटी जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फाइनेंस हो रही है, हमारी स्टेट फाइनेंस कर रही है, लिंक है स्टेट के साथ, वो Fundamental Rights के अंदर आती है। They are, they will be guilty of violation of fundamental, if they are guilty violation of fundamental rights और their action can be challenge in the courts as violating fundamental rights. उनके एक्शंस को चैलेंज किया जा सकता है अगर वो वायलेट कर रहे हैं Fundamental Rights को। तो पहला आर्टिकल 12 यही चीज़ बोलता है, कौन-कौन से लोग, हम भी कौन-कौन से लोग जो हैं, कौन-कौन सी एजेंसियाँ गवर्नमेंट की Fundamental Rights के अंदर आती हैं, अगर कोई भी वायलेट करेगा, अगर इनको तोड़ने की कोशिश करेगा तो वो हम उनको चैलेंज कर सकते हैं कोर्ट में। तो ये था आर्टिकल 12। आगे देखते हैं डेफिनेशन ऑफ स्टेट था आर्टिकल 12। आर्टिकल 13 देखते हैं। आर्टिकल 13 जो है वो सीधे सीधे एक बाल बात बोलता है, कोई भी पुराना लॉ या फिर नया लॉ अगर कॉन्स्टिट्यूशन के साथ कॉन्ट्रडिक्ट करेगा, पार्ट थर्ड के जो Fundamental Rights उनके साथ कॉन्ट्रडिक्ट, कॉन्ट्रडिक्ट करेगा, उसे हम डिक्लेयर करेंगे अनकॉन्स्टिट्यूशनल वाइड। और जुडिशरी जो भी छेड़छाड़ी करने की कोशिश करेगा हमारे Fundamental Rights के साथ, अगर हमें लग रहा है ये Fundamental Rights को ख़राब कर रहा है, हम उसे क्या करेंगे, अनकॉन्स्टिट्यूशनल कहेंगे और उसे बोलेंगे वाइड। कोई भी लॉ, मान लो हमारी कंट्री कोई भी लॉ बना देती, जैसे रिसेंटली एक लॉ बनाया था, सी ए ए के रिलेटेड लॉ बनाया था, और लोग प्रोटेस्ट करने लगे। वो प्रोटेस्ट इसका इसलिए करने लगे, वो बोलने लगे यार हमारा फंड, फंडामेंटल राइट जो होता है वो वायलेट हो रहा है। वो अंडर आर्टिकल 13 के ज़रिए वो प्रोटेस्ट कर रहे थे, और, और वो केस कहाँ चले गया, हमारे जुडिशरी के पास चले गया, और जुडिशरी डिसाइड करेगी क्या ये, ये जो लॉ आ रहा है सी ए, क्या ये वायलेट कर रहा है Fundamental Rights की नहीं। तो हमारा जो आर्टिकल 13 बोलता है कि हमारे, अ, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में क्या एक जुडिशियल रिव्यू की पावर है, किसके पास, सुप्रीम कोर्ट के पास और हाई कोर्ट्स के पास।
तो वो कोई भी लॉ अगर हमारा लेजिस्लेचर बनाता है, अगर वो वायलेट कर रहा है लोगों के राइट्स को, तो हम क्या कर सकते हैं, उसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल कह सकते हैं। जैसे कि जुडिशियल रिव्यू होता क्या है, judicial review, the power of judiciary to review the constitutional legality और any law made by the legislature, executive, president, governor extra called judicial review. कोई भी लॉ अगर प्रेसिडेंट बनाता है, एग्जीक्यूटिव, प्राइम मिनिस्टर या गवर्नर बनाता है, अगर वो लोगों के Fundamental Rights वायलेट कर रहा है, हम उसे, हमारा जो ये जुडिशरी है वो उसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल वाइड कह सकती है। This power has been conferred on Supreme Court under article 32 और हाई कोर्ट अंडर आर्टिकल 26 में देता है ये पावर सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को। याद रखें जुडिशियल रिव्यू बहुत इंपॉर्टेंट, ये जो पावर है ये हमारे जुडिशरी के पास है। सम केसेस लाइक, जैसे कि कुछ केसेस हुए थे 1927 में स्टेट सब्जेक्ट, स्टेट सब्जेक्ट से रिलेटेड इन जे एंड के में एक बंदा था, उसका नाम था डॉक्टर सुशीला सवागनाग। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने चैलेंज किया था सुप्रीम कोर्ट में कि मेरा जी, ये फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है, लेकिन Fundamental Rights ने इसको कहा था सिंपली, उसको सुप्रीम कोर्ट ने कहा वैलिड टिल मैरिज। तो आज तो क्या कर दिया है हमारे, ये जो नया लॉ आ गया इसको हटा ही दिया बिल्कुल स्टेट सब्जेक्ट को। तो ये एक केस, केसेस हुए थे अंडर आर्टिकल थर्टीज़ में, जैसे कि सुशीला सहवाग का केस, फिर आते हैं शंकरी प्रसाद केस हुआ, फिर 1969 में Golaknath versus state of Punjab, Kesavananda Bharati case हुआ था बेसिक स्ट्रक्चर से रिलेटेड जैसे बताया था। तो यही है, कोई भी ऐसा लॉ अगर Fundamental Rights को वायलेट करेगा उसे जुडिशरी, जुडिशियल रिव्यू के अंदर नॉल एंड, नॉल एंड वाइड कर सकती है। तो ये था आर्टिकल 33 जुडिशियल रिव्यू की पावर बताता है। आगे देखते हैं। तो आज तो हमारा जो पहला राइट है, पहला हमने देखा 12 और 13, आप देखते हैं हमारा जो पहला राइट है आर्टिकल Right to Equality उसे कहा जाता है, जिसका मतलब होता है सारे लोग बराबर, किसी की भी कलर, जैसे यहाँ पर पिक्चर बनी हुई है Right to Equality. तो Right to Equality जो है वो आर्टिकल 14 टू आर्टिकल 18 से शुरू होता है। आर्टिकल 14 बोलता है to provide equality before law and equal protection law. Law के आगे सारे बराबर हैं, हैं और प्रोटेक्शन सबको बराबर मिलेगी। देख लेते हैं Right to Equality before law होता क्या है। अ, याद रखिए गाइज, Right to Equality कहाँ शुरू होता है? फ्रॉम आर्टिकल 14 से लेकर 18। 14 आर्टिकल बोलता है to provide equality before law and equal protection of law. To provide equality before law का मतलब होता है society must be governed by law. Society को किससे हमें गवर्न करना चाहिए? एक लॉ से। लॉ मस्ट बी जस्ट, और लॉ ऐसा होना चाहिए जस्ट होना चाहिए, फेयर और रीजनेबल होना चाहिए। No person can be punished unheard. किसी बंदे को आप पनिशमेंट दे दो मतलब उसका सुनो ही ना आप। तो लॉ कैसा होना चाहिए? जस्ट होना चाहिए, फेयर होना चाहिए, मतलब ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिविटी होनी चाहिए, मतलब अच्छा लॉ होना चाहिए, फेयर होना चाहिए, सबके लिए बराबर हो, किसी के लिए नहीं। अब अमीरों के लिए अच्छा लॉ, गरीबों के लिए गंदा लॉ। तो ये मतलब होना चाहिए लॉ अच्छा होना चाहिए, फेयर होना चाहिए। अच्छा, equal, equal protection of law का मतलब क्या होता है? To provide equal rights to all citizen with no special privileges. Equal protection of law का मतलब होता है सबको बराबर के राइट्स दो, किसी को स्पेशल प्रिविलेजेस मत दो, अमीरों को अलग गरीबों को ऐसा नहीं होना चाहिए, सबको बराबर। लेकिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बोलता है हमने इसमें रीजनेबल इंटेलिजेंसिया रखा हुआ है, मतलब रीजनेबल रिजर्वेशंस रखी हुई हैं कुछ लोगों के लिए, जैसे कि हमने एस टी एस सी लोगों के लिए रिजर्वेशन रखी है, इनको हम बराबर नहीं दे सकते भाई, क्योंकि ये बेचारे गाँव से आते हैं, इनको वहाँ रास्ता नहीं है, लाइट नहीं है। तो एस सी एस सी को हमने रिजर्वेशन रखी हुई है जॉब्स में और एजुकेशन में। और प्रेसिडेंट एंड गवर्नर, इनको आप चैलेंज नहीं कर सकते। Under article 361 they can not be summoned by any court, no arrest warrant, no criminal proceeding इनके खिलाफ हो सकती है। तो इनके लिए लॉ बराबर नहीं, किन के लिए? प्रेसिडेंट और गवर्नर के लिए लॉ बराबर नहीं। इनको इन ये रखिए आप ऊपर, ये सबसे ऊपर है। इनके लिए आप कोई भी अरेस्ट वारंट, मान लो प्रेसिडेंट कुछ गलत करता है और गवर्नर कुछ गलत कर सक-, करता है, हम क्या करेंगे? हम इनके खिलाफ कोई भी, अ, केस अरेस्ट वारंट नहीं निकाल सकते प्रेसिडेंट और गवर्नर के खिलाफ अंडर आर्टिकल 361। तो ये थे कुछ रिजर्वेशन, जैसे कि प्रेसिडेंट और गवर्नर, इनके खिलाफ हम, अ, कोई भी, अ, ये अलग होते हैं, इनके लिए रीजनेबल, अ, रिजर्वेशंस हैं और एस सी एस टी के लिए रीजनेबल रिजर्वेशंस हैं। तो ये था आर्टिकल 14 जो बोलता है सबको बराबरी होनी चाहिए और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ होनी चाहिए। आगे देखते हैं आर्टिकल 15 क्या बोलता है। आर्टिकल 15 बोलता है, आर्टिकल 15 के बेनिफिट्स जो हैं, आर्टिकल 15 1 के क्लॉज 1 के बेनिफिट जो है सिर्फ इंडियंस के लिए हैं, जो बोलता है no citizen of India can be disadvantage on the basis of religion, race, caste, sex, place of birth. किसी भी इंसान के साथ हमें ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना चाहिए, उसका धर्म देखकर, उसकी जात देखकर, उसकी कास्ट देखकर, रेस, सेक्स देखकर, लड़का लड़की भेदभाव नहीं करना है, और प्लेस ऑफ बर्थ कि ये छोटी जगह से आया, हमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं करना है। तो आर्टिकल 15 क्लॉज 2 बोलता है no citizen can be denied to access bathing places. कोई भी सिटीजन को आप ऐसे मना नहीं कर सकते, तू यहाँ पर पानी नहीं भर, यहाँ नहा नहीं सकता है, यहाँ टैंक से पानी नहीं भर सकता है, पानी वेल से नहीं भर सकता है, कुएँ से, इस पार्क में घूम नहीं सकता है, इस रेस्टोरेंट में जा नहीं सकता है, अदर प्लेसेस डेडिकेटेड टू पब्लिक, जो भी प्लेसेस लोगों के लिए बनाई गई हो आप उन्हें मना नहीं कर सकते। अगर आपको लग रहा है आपको कोई मना कर रहा है यहाँ से पानी लेने में और यहाँ जाने में, तो आप आर्टिकल 15 क्लॉज 2 के ज़रिए उसे कोर्ट ले जा सकते हो, जेल में डलवा सकते हो। तो आर्टिकल 15 क्लॉज 3 क्या बोलता है? Special steps for the upliftment of women and citizen. Article 15 clause 3 बोलता है इसमें हमने औरतों और सिटीजन्स के लिए स्पेशल स्टेप्स लिए हुए हैं उनकी, उनको बढ़ाने के लिए। आर्टिकल 15 क्लॉज 4 बोलता है special steps for the socially and educationally backward section. जो भी सोशली एस सी एस टी और, अ, जो लोग होते हैं उनके लिए हमने, अ, ये स्पेशल स्टेप्स लिए हुए हैं इसमें आर्टिकल 15 क्लॉज 4 में। तो ये था आर्टिकल 15 जो बताता है कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होनी चाहिए on the basis of religion, tax, caste, sex, place के बारे में। अब देखते हैं आर्टिकल 16 के बारे में। आर्टिकल्स, अ, जो 16 है याद रखिएगा, it is available to only citizen of India. ये सिर्फ, अ, इंडिया के सिटीजन्स को ही मिलेंगे, कोई फॉरेनर को इसके मज़े नहीं मिलेंगे। तो आर्टिकल 16 है क्या जिसको सिर्फ लोगों को ही मज़े मिल रहे हैं हमारे? तो आर्टिकल 16 ये है नो डिस्क्रिमिनेशन ऑन एम्प्लॉयमेंट। हम जो है एम्प्लॉयमेंट में किसी के साथ भेदभाव नहीं करेंगे, चाहे वो लड़का हो लड़की हो, गरीब हो अमीर हो, सबको बराबरी का हक दिया जाएगा एम्प्लॉयमेंट के लिए, अ, ये करने के लिए। Article 16 clause 1 and clause 2, no citizen can be discriminate, किसी भी सिटीजन को डिस्क्रिमिनेट नहीं किया जाएगा on the basis of religion, caste, descent, sex, place of birth, place of residence, सबको बराबरी का हक दिया जाएगा। आर्टिकल 16 clause 3, state can reserve certain jobs on the base of domicile.
तो आर्टिकल 16 क्लॉज 3 आपको याद रखना है, क्योंकि हमारी स्टेट में भी रिसेंटली हुआ है कि जो ये डोमिसाइल लॉ आया हुआ है जे एंड के में, आर्टिकल 16 क्लॉज 3 से मिलता जुलता है। इस, इसमें क्या होता है, state can reserve certain jobs on the base of domicile. Domicile होता क्या है, किसी जगह पर actual stay in a place for particular, किसी जगह पर कोई लोग जो है पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम तक रहे हों। जैसे कि नया डोमिसाइल आया है कि हमने जी इनको भी अब जॉब देनी है, जो 7 साल या फिर 14 साल तक यहाँ रहे हुए हैं, इनको भी हमने जॉब देनी है हमारे में। तो याद रखना ऑब्जेक्टिव आ सकता है 16 क्लॉज 3 से डोमिसाइल लॉ की बात करता है। आर्टिकल 16 क्लॉज 4 बोलता है reservation of job of S T S C and backward class. Article 16 जो है रिजर्वेशन ऑफ जॉब देता है एस सी एस टी और बैकवर्ड क्लास को। अच्छा, वेरियस कमीशन लाइक, तो इसके लिए रिजर्वेशन लाने के लिए गाइस बहुत सारी कमीशंस आई थी हमारे कंट्री में, जैसे कि मंडल कमीशन आई थी फॉर रिजर्वेशन ओबीसी। अच्छा, इंदिरा स्वामी और यूनियन ऑफ इंडिया एक्स्ट्रा, ये सारी रिजर्वेशन से रिलेटेड कमीशन है। अगर आपको डिटेल में पढ़ना है इनके बारे में तो मैंने यहाँ मेंशन कर दिया, आप देख लीजिएगा। तो ये रिजर्वेशन से रिलेटेड है। तो ये था आर्टिकल 16। आगे देखते हैं आर्टिकल 17। आर्टिकल 17 बोलता है एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी। ये छूत छात से रिलेटेड है। आप किसी के साथ, जैसे हमारे, हमारी कंट्री में क्या होता है, दलितों के साथ बहुत गलत किया जाता है, जो छोटी कास्ट के होते हैं हम उनके साथ भेदभाव करते हैं, हम उनको टच भी नहीं करने देते हैं आपस से। They are not allowed to go even temples also. तो आर्टिकल हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बोलता है अगर ऐसा आपको कहीं भी दिख रहा है अंडर आर्टिकल 17, आप उसे अंदर करवा सकते हैं। ये आर्टिकल पनिशेबल है, याद रखिएगा इस। अगर आपको पता लग गया ये बंदा छूछात कर रहा है, इसको पनिशमेंट हो सकती है। No person can indulge in this practice of untouchable. अब अनटचेबल क्या होता है, अगर आपने किसी को बोल भी दिया कि यार तू छोटी जात का है, तेरे को टच नहीं करूँ, अगर ऐसा आपको किसने बोला या लिख कर दिया या जेस्चर से दिखाया, तो किसी भी मूड से दिखाया आप उसे, उसके खिलाफ अंडर आर्टिकल 17 कंप्लेन करा सकते हो। Any person indulging in untouchability can be punished as well as fine under article 15(2। हम क्या कर सकते हैं, उसे पनिशमेंट भी मिल सकती है अंडर आर्टिकल 17 के जरिए, और उसको फाइन भी हो सकता है कुछ पैसों का अगर वो आपके साथ अनटचेबिलिटी करे। ये था आर्टिकल 17। आगे देखते हैं आर्टिकल 18 जो है एबॉलिशन ऑफ टाइटल्स। इसका मतलब है कोई भी state can not provide titles to any, state जो है किसी बंदे को कोई टाइटल नहीं देगी। जैसे टाइटल होता है अपने नाम के आगे कुछ लगाना, जैसे कि सर, अंग्रेजी सरकार देती थी ना हमें सर, कि sir Robin, sir extra extra. Then a person और not to receive any foreign award. तो हमें इसमें क्या करना है, फॉरेन अवार्ड भी नहीं लेना है without the permission of government of India. तो ना ही हमें टाइटल रखने हैं अपने नाम के अंदर और ना ही हमें कोई भी अवार्ड लेना है without the permission of government of India. और इसमें होता क्या है गाइज, तो ये था अवार्ड। तो हमारे जो इंडिया है इसने अवार्ड्स अपने रखे हुए हैं, जैसे कि पद्म भूषण, वो अलग अलग अवार्ड रखे हुए हैं। तो ये था कि अपने नाम के आगे नहीं लगा सकते आप अंडर आर्टिकल 18। अब देखते हैं गाइज जो नेक्स्ट राइट है हमारा वो है Right to Freedom from article 19 to article 20। तो देखते हैं ये Right to Freedom होता है कि हमें कौन कौन सी फ्रीडम्स दी हैं इसने कॉन्स्टिट्यूशन ने। सबसे पहले देखते हैं आर्टिकल 19। आर्टिकल 19 हमें छः तरीके की फ्रीडम देता है। जैसे ये आर्टिकल 19 क्लॉज 1 ए बोलता है हमें जो है Freedom of speech and expression, हम कुछ भी बोल सकते हैं और एक्सप्रेस कर सकते हैं। हमें आर्टिकल 19 में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हक देता है, हम फ्रीली कुछ भी बोल सकते हैं। और दूसरा है क्लॉज बी, वो बोलता है फ्रीडम टू असेंबल, हम कहीं भी जमा हो सकते हैं। फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, हम कोई भी पार्टी बना सकते हैं, एसोसिएट हो सकते हैं। फ्रीडम ऑफ मूवमेंट, हम कहीं भी किसी भी जगह एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। और फ्रीडम ऑफ रेसिडेंट, हम कहीं भी रह सकते हैं। और फ्रीडम ऑफ प्रॉपर्टी जो डिलीट कर दिया था 1978 में। और जो लास्ट हमारी फ्रीडम है छठी, वो है फ्रीडम ऑफ प्रोफेशन ट्रेड, हम कोई भी जॉब प्रोफेस कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं और ऑक्यूपेशन कर सकते हैं। तो ये छः तरह की फ्रीडम दी है। अगर आपको लग रहा है आपको बोलने का हक नहीं दिया जा रहा है, एक्सप्रेस करने का हक नहीं दिया जा रहा है, तो आप अंडर, अंडर आर्टिकल 19 उसे कोर्ट में ले जा सकते हैं। तो ये हमें हक दे रहा है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, हमारी इंडिया सरकार प्रोवाइड। लेकिन इसके साथ कुछ रिस्ट्रिक्शन भी हमारी गवर्नमेंट ने लगा दी। हम ऐसा, ऐसा कुछ नहीं है कि हम कुछ भी बोलते हैं जो मन में आया। हम क्या नहीं, हम सॉरेंटी और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी ऑफ स्टेट, हम अपनी कंट्री के खिलाफ नहीं बोल सकते कुछ। पब्लिक लॉ एंड ऑर्डर ऐसा, ऐसा कुछ नहीं बोलना है जिससे हमारा पब्लिक लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ जाए, मॉरलिटी ख़राब हो जाए। और contempt of courts and defamation, defamation case जो होता है किसी बंदे के खिलाफ नहीं बोल सकते हम। तो ये थी कुछ रिस्ट्रिक्शंस, हम कुछ अपनी मर्जी से कुछ ना बोलते हैं, हम किसी को गाली ना दे दें। तो ये थी अबाउट कुछ रिस्ट्रिक्शन, याद रखिएगा। अच्छा, फिर आर्टिकल 19 क्लॉज 1 ए वो बोलता है राइट टू इन्फॉर्मेशन, याद रखिएगा गाइस, वो किस में आता है राइट टू इन्फॉर्मेशन। आरटीआई 2005 जो एक्ट था वो लाया, वो किसमें डाला है हमने, आर्टिकल 19 में डाला है। Any person can seek information regarding any public matter related to person और not within 30 days and if the information related within 48 hours. मान लो गाइज अगर आपकी कोई जॉब के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है कहीं फंसी हुई किसी पब्लिक, अ, किसी, अ, ऑफिस में, तो वो आपको नहीं दे रहा है आपकी, अ, इन्फॉर्मेशन कि आपकी जॉब, अ, आपको जॉब मिल रही है कि नहीं, तो आप क्या कर सकते हो उसके खिलाफ राइट आरटीआई फाइल कर सकते हो। वो तो उसको क्या है विद इन 30 डेज़ आपको, अगर वो अगर आपकी लाइफ के साथ रिलेटेड है तो फिर तो उसको 48 आवर्स में ही आपको जवाब देना ही देना है। अगर नहीं देता है तो उसको फ़ाइन भी होगा और तो और जेल भी होगी। तो ये था राइट टू इन्फॉर्मेशन। अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए गवर्नमेंट से, गवर्नमेंट ऑफिस से, वो आपको नहीं दे रहे हैं तो आरटीआई फाइल कर सकते हैं आप अंडर, अंडर आर्टिकल 19 1 क्लॉज 1 और 2005 में हुआ था। अगर आपकी ज़िंदगी से रिलेटेड है तो 48 आवर में उनको जवाब देना ही देना है। तो ये था राइट टू फ्रीडम अंडर, ये 19 आर्टिकल था। आप देखते हैं आर्टिकल 20 क्या है। ये प्रोवाइड करता है प्रोटेक्शन फ्रॉम, ये लोगों को प्रोटेक्ट करता है किन चीज़ों से, डबल जेपर्डी से। डबल जेपर्डी क्या होता है, means no person can be punished twice for the same crime. Double, double jeopardy का मतलब होता है कोई भी इंसान को आप दो बारी पनिश नहीं कर सकते एक ही क्राइम के लिए। मान लो एक बंदे ने, अ, किसी, किसी घर में चोरी की है, तो आपने एक बार उसको सज़ा दे दी, आप दूसरी बार उसे सज़ा नहीं दे सकते, उस सज़ा काट के अगर आ गया है तो दूसरा बताता है protection from self incrimination. Self incrimination का मतलब होता है no person can be compelled to be witness against himself. अब जैसे मैंने चोरी की, आपने, अब पुलिस के पास कोई सबूत ही नहीं है, वो बोले कि तुझे खुद करना है, तो ऐसा नहीं हो सकता। अगर आपको पुलिस खुद ही फोर्स कर रही है तो अंडर आर्टिकल 20 आप बच सकते हैं इस चीज़ से। तो ये थे कुछ अंडर आर्टिकल 20 में। अगर देखते हैं आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ, बहुत important. No person can be deprived of his life and personal, किसी को भी राइट टू लाइफ जीने का सबको अधिकार है और लिबर्टी है। ए के गोपालन केस वाज, ए के गोपालन का एक केस हुआ था, इस बेचारे को क्या किया था, अरेस्ट कर लिया था विदाउट एनी रीज़न। तो इसने under article 21 right to life file, इसने कंप्लेन फाइल की थी। तो मेनका गांधी जो थी 1978 में इनका पासपोर्ट सस्पेंड कर लिया था, इनको नहीं दिया जा रहा था बाहर जाने। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने भी राइट टू लाइफ बोला ये मेरी life to right to life violate हो रहा है। तो ये थे दो cases. The law under which the life and personal liberty is deprived must pass the test of article 14 to article 19। तो अगर आपको लग रहा है आपका राइट टू लाइफ पता करनी है आपको कैसे वायलेट हो रही है, तो आपको पता लगेगा आर्टिकल 14, और अगर 19 आपका वायलेट हो रहा है तो। तो सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दी थी, उसने कहा था लॉ मस्ट बी जस्ट, ऐसा लॉ होना चाहिए जस्ट हो, pass the principle of natural justice called judicial activism. तो उन्हें बोलता लॉ ऐसा होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए। तो ये कुछ राइट टू लाइफ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो रिसेंटली हमारी गवर्नमेंट ने एक और चीज़ इसमें right to privacy include, privacy include की हुई है। हर एक को अपनी प्रिवेसी का हक है, कोई सीधे आपके घर नहीं आ सकता, उसके लिए वारंट होना चाहिए आपके खिलाफ। तो right to privacy right to life में आता है आर्टिकल 21। आर्टिकल 22 देखते हैं, right to a person if he is detained और अरेस्टेड। अगर उसको अरेस्ट किया हुआ है इंसान को, उसके पास कुछ राइट्स हैं, जैसे ये like like must be informed, वो उसके घर वालों को जल्दी जल्दी इन्फॉर्म कर दो अगर उसको अरेस्ट किया हुआ है। राइट टू कंसल्ट एडवोकेट, उसे वकील लेने का हक है। Can not kept in police custody beyond 24 hours. अगर आपका कोई बंदा अरेस्ट हो जाता है, अगर पुलिस आपको नहीं इन्फॉर्म करती और अगर वकील भी नहीं देती करने, अगर जो 24 घंटे के अंदर पुलिस के उसको कस्टडी से बाहर नहीं निकालती विदाउट मजिस्ट्रेट परमिशन, तो ये था कि तो ये है कि आपको कैसे आर्टिकल 22 में बचाया जाता है अगर आपको अरेस्ट किया जाता है विदाउट एनी परमिशन और 24 घंटे के अंदर आपको रखा ही हुआ है विदाउट मजिस्ट्रेट की परमिशन से, तो उसको पहले पुलिस वालों को मजिस्ट्रेट की परमिशन लानी है, फिर आपको अंदर रखना है। तो ये था कुछ आर्टिकल 22 के बारे में। आगे देखते हैं अब अब हमारा जो नेक्स्ट राइट है वो Right Against Expolitation. ये गाइस बच्चों से रिलेटेड है, बच्चों को फैक्ट्रीज में काम कराया जाता है 14 साल से नीचे, ये भी कानून जुर्म है, और काम कराना घरों में भी कानून जुर्म है। अगर आपको लग रहा है कोई बच्चा जो है किसी घर में काम कर रहा है, तो आप क्या कर सकते हो, उसके साथ ज़्यादा जुल्म हो रहा है तो आप उसके उसके खिलाफ कंप्लेन करा सकते हो पुलिस स्टेशन में। तो वो आता है under right to right against exploitation में। तो Right Against Exploitation आर्टिकल 23 टू 24 डील करता है। देखते हैं आर्टिकल 23 बोलता है no person can be indulge in practice of human trafficking. Article 3 बोलता है हमने जो है ये इंसानों को खरीद फरोख्त का बिजनेस नहीं करना है, खरीदना नहीं है, बेचना नहीं है। जो भी आपको खरीदता बेचता पकड़ा गया उसे अंडर आर्टिकल 23 जेल में डाल दो। आर्टिकल 24 बोलता है prohibited the employment of children below the age of 14 any factory of industry. कोई भी बच्चा अगर आपको 14 साल का नीचे कहीं भी काम करता हुआ पकड़ा गया, मिल मिल गया, आप क्या कीजिए, उसके खिलाफ कंप्लेन कराइए जिन्होंने उनको ज़बरदस्ती काम करा रहे हैं। तो ये था 23 और 24। ये है पिक्चर, देखिए जैसे इस बच्ची को काम कराया जा रहा है, तो ये बहुत जुर्म है, मैंने बता दिया आपको आर्टिकल तेईस चौबीस। आर्टिकल फिर आता है हमारा नेक्स्ट आर्टिकल जिसे बोला जाता है right to freedom of religion from article 25 to 28। तो गाइज हमारी कंट्री में क्या होता है, अलग अलग तरीके के रिलीजन है, धर्म है, जैसे कि क्रिश्चियनिटी है, इस्लाम है, हिंदुइज्म है। तो देखते हैं आर्टिकल 25 टू 28 क्या बोलता है। आर्टिकल 25 बोलता है हर एक इंसान को, every person India has freedom to profess, अपनी मर्जी से कोई भी रिलीजन प्रोफेस कर सकता है, प्रैक्टिस कर सकता है, प्रोपोगेट कर सकता है, फैला सकता है रिलीजन फेथ, आप अपनी मर्जी से कोई भी रिलीजन अडॉप्ट कर सकता है। आप उसको फोर्स नहीं कर सकते कि तू यार तू यही बन जा, इसलिए उसको अपनी मर्जी। आर्टिकल 25, अगर आपको कोई फोर्स कर रहा है ज़बरदस्ती अंडर आर्टिकल 25 उसे जेल में डाल सकते हैं। But no freedom is absolute, it has some restriction like public order, health and morality. इसमें कुछ रिस्ट्रिक्शन डाली है आर्टिकल 25 में, जैसे कि पब्लिक ऑर्डर आप ख़राब ना कर रहे हो, आप करें, आप अपनी मर्जी से अडॉप्ट करें कोई भी रिलीजन, लेकिन पब्लिक ऑर्डर ख़राब ना करें, पब्लिक हेल्थ और मॉरलिटी ख़राब ना करें। और अंडर आर्टिकल 26 क्या बोलता है, right to open institution for religious charitable purpose, आप अपनी मर्जी से कोई भी इंस्टीट्यूशन आर्टिकल 26 में खोल सकते हैं। और आर्टिकल 27 क्या बोलते हैं, state can not collect, state can not collect tax and use that tax for the promotion of any religion. जो स्टेट है अंडर आर्टिकल 27 कोई भी लोगों से टैक्स कलेक्ट नहीं कर सकती और कोई भी एक रिलीजन प्रमोट नहीं कर सकती। अगर आपको लग रहा है ऐसा हो रहा है, आप अंडर 27 कर सकते हैं। आर्टिकल 28 बोलता है deals with religious instruction in certain educational institution like state owned institution. अच्छा, रिलीजियस इंस्ट्रक्शन कहाँ कहाँ किस किस एक सर्टन एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में होनी चाहिए, जैसे कि स्टेट ऑन इंस्टीट्यूशन होते हैं, मैनेज बाय रिलीजियस ग्रुप्स, इन जगहों पर आप क्या कर सकते हैं, रिलीजियस इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं। तो ये था पचास पच्चीस छब्बीस सताईस और अट्ठाईस। आगे देखते हैं आर्टिकल 29 टू 30। आर्टिकल 29 टू 30 ये माइनॉरिटीज़ से डील करता है, जैसे कि आर्टिकल 29 बोलता है protection of interest of minorities, minorities का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करता है। और आर्टिकल 30 बोलता है right of minority establish and administer educational institution of his choice, वो अपनी मर्जी से अपना एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन खोल सकते हैं, अपनी एजुकेशन के बारे में सोच सकते हैं minorities. Article 31 omitted by the forty fourth amendment act, जो राइट टू प्रॉपर्टी था उसे ओमिट किया और 300 में डाला है, मैंने जैसे बताया आपको पीछे। आगे देखते हैं गाइज, ये जो राइट टू uh, मैंने अभी बताया आपको आर्टिकल माइनॉरिटीज़ वाला, इसमें क्या होता है, right to get education minority, protection of interest of minorities, और article thirty right of minority to establish education institution, every child has right to get a basic education. तो माइनॉरिटीज़ के बच्चों को हक है अपनी एजुकेशन लेने का, तो ये uh, उनकी एजुकेशन से डील करता है, तो ऑब्जेक्टिव आ सकता है।
उसके बाद जो हमारा आखिरी राइट है वो है आर्टिकल थर्टी टू, जिसका, जिसे बोला जाता है राइट टू constitutional remedies. तो बी आर अंबेडकर ने कहा था, जो फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, ने कहा था ये heart and soul of the constitution है, ये दिल है और आत्मा है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की। राइट ऑब्जेक्टिव आ सकता है। The right to move Supreme Court in case of their violation issues five types of writs. तो अगर आपके साथ कोई भी Fundamental Rights जो पीछे राइट्स पे अगर वो वायलेट हो रहे हैं, आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो इस, इस आर्टिकल के ज़रिए। तो ये पांच तरीके की रिट्स देता है, जैसे कि सबसे पहले रिट आती है जिसे बोला जाता है writ of habeas corpus. Habeas corpus का मतलब होता है लैटिन टर्म जिसका मतलब टू हैव अ बॉडी। अगर आपको अरेस्ट किया जाता है विदाउट एनी इन्फॉर्मेशन, आपके फ्रेंड्स को, फैमिली को, और, और, और क्या होता है फिर अगर आपको विदाउट एनी इन्फॉर्मेशन अरेस्ट किया जाता है तो आप अपनी क्या कर सकते हो, अपनी आपकी फैमिली जो है वो एक writ of habeas corpus file कर सकती है और वो पूछ सकती है पुलिस वालों से आपने किन ग्राउंड्स पे इस बंदे को अरेस्ट किया हुआ है। तो रिट ऑफ हेबियस कॉर्पस का मतलब टू हैव अ बॉडी। तो रिट ऑफ मंडोमस जो दूसरी रिट होती है मीन्स कमांड। अगर कोई पब्लिक अथॉरिटी अपना काम, अपनी ड्यूटीज़ अच्छी तरह नहीं कर रही होती है तो आप क्या करोगे, मान लो ये जो कोई गवर्नमेंट ऑफिस जो है आपका कहीं काम फंसा हुआ है वो नहीं कर रहा है, तो आप क्या कर सकते हो, अंडर रिट ऑफ मंडोमस उसे अरेस्ट कर, उनको बोल सकते हो कि हमारा काम नहीं कर रहे हैं, तो कोर्ट उसे जल्दी फटकार देगा और वो करेगा। फिर आता है रिट ऑफ प्रोबेशन। प्रोबेशन का मतलब होता है जो छोटे कोर्ट्स होते हैं is trying to exceed jurisdiction, अगर वो अपनी जुरिडिक्शन एक्सीड, मतलब उनकी जुरिडिक्शन इस एरिया में, भद्रा एरिया में, अगर आ, कोई भी आ, आ, इंडिया के किसी भी एरिया में अगर वो आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं तो उन्हें लिमिट्स देता है, एक्सीड, उनको आगे बढ़ने से रोकता है। अच्छा, रिट ऑफ सर्टियोरारी, अगर कोई लोअर कोर्ट, मान लो ये जो है बंगाल का कोई कोर्ट है वो चले गया जी आ, किसी और एरिया में, अगर वो अपनी when the lower court has already exceeded jurisdiction और pass an order the writ can be issued such an illegal judgment. तो रिट ऑफ प्रोबेशन का मतलब था जब छोटा कोर्ट अपनी लिमिट्स अपने एरिया से आगे बढ़ने की कोशिश करता है। रिट ऑफ सर्टियोरारी में अगर वो आगे बढ़ चुका है, उसने कोई ऑर्डर पास किया है, तो कॉन्स्टिट्यूशन क्या बोलेगा, ये इलीगल जजमेंट है, ये केस वापस ले लो आप। तो ये जो रिट थर्ड और फोर्थ जो है ये और उनसे ये जो जुरिडिक्शन जो जुडिशरी डील, डील करती है कि वो अपनी लिमिट, छोटे कोर्ट्स अपनी लिमिट ना क्रॉस करें, आगे ना बढ़ें, किसी और का, किसी और की जुरिडिक्शन में ना जाएं। तो को वारंटो जो लास्ट रिट है वो है what is your authority. This is prescribable qualification for holding a public post. If person holding a public post not having required qualification the court will issue the writ. मान लो अगर कोई आपको बंदा लग रहा है ये जो है बंदा ये डॉक्टर बन चुका है, लेकिन इसने, इसने तो टेंथ पास भी नहीं की है, ये डॉक्टर कैसे बन गया, तो आप अंडर को वारंटो उसको अरेस्ट करवा सकते हो। तू अपने डॉक्यूमेंट दिखा यार, तू अगर डॉक्टर है तो अपने डॉक्यूमेंट दिखा। मान लो कोई भी बड़ा पोस्ट किसी ने अपनी एज ज़्यादा कम लिखा दी है, उसे आप ऐसे को वारंटो के अंदर आप करवा सकते हो, कोर्ट के ज़रिए फटकार दिला सकते हो नौकरी। तो ये था अबाउट आर्टिकल थर्टी टू के बारे में गाइस। ये था सारे Fundamental Rights हमने टोटल बिल्कुल कवर किया हुआ है। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you guys.
I have you.